स्पोर्ट्स के इस खास वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बात करेंगे tanveer sangha की। कौन है tanveer sangha जिन्हें ऑस्ट्रेलिया ने अपने 18 मैन प्रीलिमिनरी स्क्वाड में जगह दी है वर्ल्ड कप के लिए। tanveer sangha 21 वर्षीय ऑस्ट्रेलिया के यंग युवा क्रिकेटर हैं जिन्होंने 2020 के अंडर 19 वर्ल्ड कप में धूम मचा दी थी। सबसे ज्यादा उन्होंने विकेट जो है वो झटके थे। लेकिन अब अगर बात करें tanveer sangha की तो ऐसा लगता है यार इंडियन ओरिजिन, पंजाब से क्या रिश्ता है, India से क्या रिश्ता है, माँ बाप कहाँ पर, कैसे कैसे ऑस्ट्रेलिया में खेलना शुरू किया और अब इतना जबरदस्त cricket खेलने लगे कि ऑस्ट्रेलिया की प्रीलिमिनरी स्क्वाड में कम से कम उन्होंने जगह बना ली है। लेकिन ये हम सिर्फ कह रहे हैं कि 18 मैन स्क्वाड में tanveer sangha ने जगह बनाई है। आने वाले दिनों में हो सकता है जब साउथ अफ्रीका और India का दौरा हो तो ये 15 लोगों में भी अपनी जगह पक्की कर लें, क्योंकि राइट आर्म लेगी है और ऑस्ट्रेलिया में ये चीज ज्यादा फोकस पर रहेगी कि India में वर्ल्ड कप है तो ऐसे स्पिनर्स को टीम में जगह देना जरूरी रहता है। खैर आगे चलते हुए बात करेंगे कि पंजाब से India से क्या रिलेशन है इनका। तो, अ, 1997 में इनके जो फादर हैं जोगा सांघा, वो ऑस्ट्रेलिया चले गए और वहां पर स्टूडेंट वीजा लेके वो ऑस्ट्रेलिया तो जरूर चले गए और वहां पर उन्होंने टैक्सी चलाना शुरू किया। 2001 में tanveer sangha बॉर्न हुए और वहीं पे इनकी स्कूलिंग हुई, वहीं पे ब्रॉटअप हुए और उनकी मदर जो है वो वहां पर अकाउंटेंट का काम करती हैं और अभी भी फादर जो है वो टैक्सी ड्राइवर हैं वहां पर सिडनी में। तो यहाँ पर उनकी जो स्कूलिंग है वो हुई और उसके बाद में उनका cricket खेलना शुरू हुआ। एक अखबार में tanveer sangha के फादर जो है जोगा सांघा, उन्होंने बताया कि उसके बाद भी जब ये पैदा हो चुके थे उसके बाद भी India आना जाना जो है वो लगा रहा, लेकिन कभी भी इन्होंने India में cricket नहीं देखा। हाँ ये जरूर है जब भी ये Jalandhar के पास आते थे, क्योंकि Jalandhar के पास रहीमपुर एक गांव जो है वो इनकी जगह है, उनका पिंड है, तो जब वो यहाँ पर आते थे तो वहां पर वो कबड्डी और ऐसे खेल जो है, कुश्ती, ये सारी चीजें जो है वो खेलते थे, लेकिन cricket कभी नहीं। लेकिन जब ऑस्ट्रेलिया में ये बड़े हो रहे थे तब क्लब में इन्हें डलवाया गया और उन्होंने ये कहा कि वो सुबह जल्दी उठते थे जोगा सांघा, ताकि उनको बीच की जो राइड्स वो मिस करते थे अपनी टैक्सी चलाने के समय में, क्योंकि इन्हें ड्रॉप करना होता था, छोड़ना होता था, लेने लेके आना होता था, तो उस बीच में उन्हें सुबह से देर रात तक काफ़ी ज़्यादा काम करना होता था और ऐसे में इन्होंने cricket खेलना शुरू किया और धीरे-धीरे इन्होंने जब क्लब cricket में अपना नाम कमाया उसके बाद में ये लिस्ट ए फिर फर्स्ट क्लास मैचेस जो हैं वो उस तरीके से अपने अपने मैच खेलने शुरू किए और अब उसके बाद में बिग बैश लीग में भी धमाकेदार प्रदर्शन करने लगे और साथ ही साथ द हंड्रेड जो चल रही है उसमें बर्मिंघम फीनिक्स में भी टीम में tanveer sangha मौजूद हैं।
और वहां पर भी वो cricket खेलते आए हैं। तो अब बात करते हैं इनके कुछ डोमेस्टिक रिकॉर्ड की। न्यू साउथ वेल्स से खेलते हैं ये और 24 विकेट इन्होंने अपना अभी तक फर्स्ट क्लास मैचेस में लिए हैं और 7 विकेट इन्होंने लिस्ट ए के मैच में लिए हैं। 5 लिस्ट ए के जो मैच इन्होंने खेले हैं, प्रॉपर एक बार आपको ग्राफिक्स के तौर पे भी इनके रिकॉर्ड जरूर बताएंगे। और अभी तक 28 टी ट्वेंटी मैच खेले हैं जिनमें 37 विकेट इन्होंने झटके हैं। अब अगर आपको बताएं तो ये बर्मिंघम फीनिक्स से तो खेलते ही हैं, लेकिन ये मेजर लीग cricket में भी खेलते हैं वॉशिंगटन की टीम से और Sydney Thunders Big Bash League में खेलते हैं। यानी कि टी ट्वेंटी लीग्स में तो ये खेलना इन्होंने शुरू कर दिया है अच्छे तौर पे और वहां पर काफी ज्यादा सक्सेसफुल भी रहे हैं। और बात करें अगर ऑस्ट्रेलिया की, तो क्योंकि जॉर्ज बेली की जो सिलेक्शन कमेटी है वहां पर अगर देखा जाए, वो भी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्काउट करते हैं और खिलाड़ियों को देखते हैं कि भाई कौन युवा खिलाड़ी ऐसा है जो मददगार साबित हो सकता है। तो अगर बात करें एडम जैम्पा की, क्योंकि वो एक, एक काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर यहाँ पर मौजूद हैं, एश्टन एगर मौजूद हैं ऑस्ट्रेलिया के पास, तो tanveer sangha का इंक्लूजन ये देखना होगा कि भाई कितना ज़्यादा ये इफेक्टिव रहते हैं India के पिचेस में, क्योंकि यहाँ पर स्पिनर्स इफेक्टिव रहते भी हैं काफ़ी ज़्यादा और leg-spinner खास तौर पर हर टीमों के पास में कहीं ना कहीं आप अगर देखेंगे तो leg-spinner मौजूद रहता है। तो एक चीज ये है। अब अगर इनके कुछ आंकड़ों पे नजर डालें और अगर पूरे टी ट्वेंटी की बात करें, अभी तक अगर टी ट्वेंटी इन्होंने खेले हैं 28 मैच में 37 विकेट हैं। बेस्ट इनका जो फिगर है मैच में वो 14 रन देकर 4 विकेट लिए हैं, एवरेज 18.43 का, इकोनॉमी 7.46 की और एक बार जो है वो 4 विकेट हॉल यानी 4 विकेट हॉल इनके पास में है। अगर इकोनॉमी को देखें तो लगता है थोड़े से महंगे साबित जरूर होते हैं, लेकिन लेगी हैं। लेग स्पिनर्स की अगर बात करें तो उन्हें रन ज्यादा पड़ते हैं लेकिन विकेट भी लेते हैं। 28 मैच में 37 विकेट इनके नाम भी हैं। अब बात करें अगर लिस्ट ए के मैच की, 5 मैच खेले हैं, 7 विकेट इनके नाम में है और बेस्ट इनका है 21 पे 4, इकोनॉमी 5.12 की और एक बार 4 विकेट हॉल है इनके नाम भी। ये जरूरी है बताना कि ये सिर्फ 21 साल के ही हैं अभी और इन्होंने खेलना शुरुआत जो है वो कर दी है और बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि न्यूजीलैंड दौरे पर भी जो ऑस्ट्रेलिया की टीम गई थी उसमें भी ये गए थे, लेकिन डेब्यू करने का मौका इन्हें मिला नहीं था। पर उम्मीद ये है कि जो साउथ अफ्रीका के साथ अब सीरीज होने वाली है उसमें इनको ये मौका मिल सकता है और साथ ही साथ वही टीम रहेगी जो India का भी दौरा करेगी, क्योंकि उसके बाद एक प्रॉपर ऑस्ट्रेलिया के 15 मैन टीम का जो सिलेक्शन है, जो अनाउंसमेंट है वो होगा। बात करें अगर फर्स्ट क्लास मैचेस की तो 8 मैचों में 24 विकेट हैं tanveer sangha के और 56 रन देकर 4 विकेट बेस्ट है इनका एक मैच में, एवरेज तीस तीस दशमलव एक छह का, इकोनॉमी दो दशमलव नौ आठ की और चार विकेट हॉल एक बार, यानी कि तीनों तीनों ही फॉर्मेट अगर देखी जाए इनकी, फर्स्ट क्लास, लिस्ट ए और टी ट्वेंटी, उनमें एक एक बार चार विकेट हॉल इन्होंने लिए हैं। और ये बस ये है कि टी ट्वेंटी इन्होंने ज़्यादा खेलना शुरू कर दिया है क्योंकि टी ट्वेंटी के फॉर्मेट और लीग्स भी इतनी ज़्यादा हो रही हैं कि प्लेयर्स अब अलग-अलग जगह जाकर वहां पर एक्सपोजर ले रहे हैं और खेल रहे हैं। लेकिन अभी तक ऑस्ट्रेलिया से कोई डेब्यू नहीं किया है, उसी चीज़ का इंतज़ार है कि डेब्यू करने का मौका मिले और खेलने का मौका मिले। और अगर ऐसा होता है तो ये ऑस्ट्रेलिया की तरफ से दूसरे इंडियन ओरिजिन के ऐसे खिलाड़ी होंगे जिन्हें ऑस्ट्रेलिया में जगह मिलेगी वर्ल्ड कप स्क्वाड को लेते हुए। तो tanveer sangha एक इंटरेस्टिंग प्रोस्पेक्ट है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से अगर देखा जाए। अगर India की बात करें तो आना जाना इनका लगा रहता है India में, लेकिन अभी तक इतना कोई ऐसा नहीं हुआ है कि आईपीएल में इनकी चर्चा हो रही है या नहीं। लेकिन आने वाले समय में अगर बिग बैश लीग में और इनका बेहतर प्रदर्शन रहता है तो जरूर हो सकता है कि आईपीएल में भी इन्हें बुलावा आए, क्योंकि बिग बैश के कई सारे खिलाड़ी जो हैं अब आईपीएल में हमें देखने को मिलते हैं। तो ये हैं tanveer sangha जिनका ऑस्ट्रेलिया की प्रीलिमिनरी स्क्वाड में इंक्लूजन हुआ है। उस उनके बारे में हमने जितनी कोशिश की आपको बताने की कि India से क्या रिलेशन है, पंजाब से क्या रिलेशन है और कैसे इक्कीस साल का खिलाड़ी जो है वो ऑस्ट्रेलिया की टीम में सेलेक्ट हुआ है और India के लिए, India के खिलाफ भी वो मैच खेलेगा, खेलते नजर आएगा आने वाली जो ओडीआई सीरीज होगी, तीन मैच की ओडीआई सीरीज होगी। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर आया तो लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही साथ स्पोर्ट्स तक को फेसबुक पे भी लाइक करें और tanveer sangha के बारे में जो स्टोरी स्पोर्ट्स तक के ऐप में है उसको भी जाके आप पढ़ सकते हैं हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेजेस में, उसमें भी डिटेल में सारी चीजें अवेलेबल है, वहां पर भी आप जाके पढ़ सकते हैं और इनके आंकड़े भी वहां पर मौजूद हैं, हमने भी आपको बता दिए, तो वो भी आप देख सकते हैं। बाकी स्पोर्ट्स तक के साथ आप बने रहिए क्योंकि तमाम खबरें स्पोर्ट्स तक में हम आपको लगातार बिना किसी देरी के देते रहते हैं। शुक्रिया।